This is Dr S K Singh और आज बहुत ही इंपॉर्टेंट सेशन पे बात करेंगे बात करेंगे that is a feeling demotivate. जब हम बहुत बड़े एग्ज़ाम की तैयारी करते हैं और लंबे वक्त तक तैयारी करते हैं, हमें कहीं ना कहीं किसी न किसी मुकाम पे एक डीमोटिवेशन का सामना करना पड़ता है। हम Demotivated हो जाते हैं। हम लोग इतना मतलब कि पढ़ने के बावजूद भी ऐसा लगता है कि शायद अब हमारा NEET में सिलेक्शन नहीं हो पाएगा। तो ये वीडियो आप सबके लिए डेडिकेटेड है। अगर आप किसी भी मुकाम पे किसी भी वक्त अगर आपको लगता है कि मेरे से नहीं हो पा रहा है, मुझे डीमोटिवेशन हो रही है और मुझे ऐसा लगता है कि शायद मैं इस NEET के लिए नहीं बना हूँ, या ऐसा लगता है कि शायद अब मेरे से नहीं हो पाएगा, तो ये वीडियो आपके लिए बहुत हेल्पफुल होगी। सबसे पहले बीइंग अ डॉक्टर के नज़रिए से मैं बताऊँ तो किसी भी बीमारी को हम अगर अच्छे से करना चाहते हैं, समझना चाहते हैं, तो हमें सबसे पहले क्या करना होता है कि उसके रूट कॉजेज़ को ढूंढना पड़ता है। अगर यूँ कहूँ कि अगर मान लीजिए कि आपको फ़ीवर है, पेट दर्द है, वज़न कम हो रहा है, फ़ीवर बहुत तेज़ आ रहा है, तो मुझे लग रहा है कि टाइफाइड हो सकता है, तो मैं उसके रूट कॉजेज़ को ढूंढूंगा, उसके इन्वेस्टिगेशन को करूँगा और फिर पता लगाऊंगा कि आखिर आपको फीवर, वेट लॉस और वॉमिटिंग, डायरिया क्यों है। तो शायद आप समझ पा रहे हैं कि किसी भी चीज़ को थोड़े तह तक जाने के लिए, बिल्कुल अंदर तक जाने के लिए आपको रूट कॉजेज़ के बारे में ढूंढना पड़ेगा, समझना पड़ेगा। अगर आप Demotivated हैं तो इसके पीछे क्या कारण है, अगर ये समझ में आ जाता है तो शायद इसके ऊपर विजय प्राप्त कर सकते हैं। अगर आप आपको एक क्षण भी लगे कि मैं Demotivated हो रहा हूँ या हो रही हूँ, या मेरे से अब नहीं हो पाएगा, मेरी जर्नी बस यहीं तक रही है, तो आप अपने से एक प्रश्न पूछें कि आप आपको क्यों ऐसा लग रहा है कि आपसे नहीं हो पा रहा है? क्या फिजिक्स आपसे नहीं हो पा रहा है? क्या केमिस्ट्री आपसे नहीं हो पा रहा है? क्या आपसे बायो नहीं हो पा रहा है? क्या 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 आपको कोई सपोर्ट करने वाला नहीं है? क्या आपको मोरल सपोर्ट करने वाला कोई नहीं है? क्या आपका हेल्थ इश्यूज़ है? क्या है आखिरकार? तो देखिए, अगर मैं आ, हर हर व्यक्ति हर चीज़ों के बारे में बात करूं तो शायद समय बहुत ज़्यादा लग जाएगा। तो मैं एक छोटे से चीज़ों चीज़ से शुरुआत करूंगा, छोटे से चीज़ से शुरुआत करूंगा कि देखिए, मुझे लगता है कि सबसे ज़्यादा डीमोटिवेशन बच्चों को किस वजह से होती है, क्योंकि अगर वो टेस्ट देते हैं, अगर आप कोई टेस्ट देते हो और उस टेस्ट में आप अच्छा नहीं प्रदर्शन कर पाते हो या चीज़ें जल्दी से नहीं हो पाती है, आप मान लीजिए एमसीक्यू कर रहे हो फिर भी एमसीक्यू सही से नहीं हो पा रहा है, खासकर फिज़िक्स आपको हमेशा कहीं ना कहीं डीमोटिवेट करने में योगदान रहता है। फिज़िक्स से आप डीमोटिवेट हो जाते हो, अगर क्वेश्चन नहीं हो पा रहा है तब उससे हो जाते हो। तो देखिए, एक चीज़ आपको समझनी पड़ेगी।
कि देखिए, अगर आप समस्या से भागेंगे तो इसका समाधान ढूंढ नहीं पाएंगे। अगर आप समस्या से भागेंगे तो आप समाधान ढूंढ नहीं पाएंगे। अगर आपको समाधान ढूंढना है तो समस्या के साथ लड़ना पड़ेगा। आप ढूंढिए कि आप, आप किसकी वजह से Demotivated हो रहे हैं, क्या कारण है डीमोटिवेट का। फिजिक्स कारण है तो फिजिक्स को ज़्यादा से ज़्यादा पढ़िए, केमिस्ट्री कारण है तो केमिस्ट्री को ज़्यादा से ज़्यादा पढ़ें, बायो कारण है तो बायो को ज़्यादा से ज़्यादा पढ़ें। तो जो भी कारण है उसे ज़्यादा से ज़्यादा आपको पढ़ना है। डर के भाग जाओगे और समस्या से डरोगे तो समस्या आपको और डराएगी ना। आ, किसी ने कहा कि जब मैं छोटा था, टेंथ में था, तो किसी ने कहा कि आपके छत पे ना भूत है। मैं छत पे जाता ही नहीं था, पूरे टेंथ पास कर गया, आज तक छत पे गया नहीं। फिर मेरी मम्मी ने बताया कि अरे वो तो झूठ बोल रहा था, कहीं नहीं छत पे, मैं रोज़ छत पे जाती हूँ, है ना। मैंने कहा अच्छा ये बात है। फिर मैं रात को अकेले ठान के बिल्कुल दिल पे पत्थर रख के छत पे चढ़ गया। छत पे गया, कुछ नहीं, बहुत सुकून मिला, रोज़ जाने लगा। तो कहने का अर्थ ये है कि आप जिस चीज़ से डर रहे हैं, जब तक डरेंगे, जबकि आपके मन के अंदर वो डर आप जब तक नहीं निकाल के फेंकेंगे तब तक आप डरते रहेंगे और डरते ही रहेंगे। अगर आप फिजिक्स से डर रहे हैं, केमिस्ट्री से डर रहे हैं, तो आप डरेंगे ही, डरते रह जाएंगे। तो उसको मन से निकाल के फेंकना है। बहुत बार डिप्रेशन के कारण और Demotivated के कारण ही है कि हमें पता ही नहीं चल पाता है कि हम दिन में करें क्या। जब हम सुबह उठते उठ जाते हैं तो उठते उठते हमें बहुत अजीब सा फील होता है कि अरे हम ज़्यादा सो गए, अब तो दिन आधा बीत गया, दस बज गए, बारह बज गए, अब क्या करें, कुछ पता ही नहीं। हम दिन का गोल ही नहीं बना पाते हैं कि हमारे दिन का क्या गोल है, हमें इस बारह से लेके आने वाले दस बजे रात तक करना क्या है। तो set a goal for the one day, not a entire week, not a entire month, क्योंकि इंटायर वीक इंटायर मंथ में कुछ होता नहीं है। आप बस गोल ही सेट करते रह जाते हो। एक दिन का गोल सेट करें और उसको उसके ऊपर प्रभावशाली तरीके से काम करें, उसके ऊपर डेडिकेटेड तरीके से काम करें। तो सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ है कि अगर आप वाकई Demotivated से बचना चाहते हैं तो आप गोल को सेट करें, है ना। आप अपने गोल को सेट करें, तब जो है आप प्रभावी प्रभाव तरीके से इस चीज़ को सक्षम हो पाएंगे, राइट। दूसरी चीज़ ये है कि अगर आपको लगता है कि किसी माध्यम से आप जो हैं पढ़ाई कर रहे हैं, कहीं फ्री कंटेंट देख रहे हैं या पेड कंटेंट देख रहे हैं और उससे आप फ्रूटफुल तरीके से उसको नहीं उपयोग में ला रहे हैं, तो आपको थोड़ा सा आपके पढ़ने का तरीका, समझने का तरीका को चेंज करना पड़ेगा। वैसे ही आप पढ़ते रहेंगे, वैसे ही बार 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 पढ़ते रहेंगे तो शायद ये सही नहीं हो पाएगा। तो उसके तरीके को आपको बदलना पड़ेगा, उसके हर हर चीज़ों को समझना पड़ेगा, बदलना पड़ेगा, ठीक है। एक चीज़ और है कि बहुत बार ऐसा देखा गया है कि बहुत सारे स्टूडेंट ऐसे होते हैं कि जो गलती से डरते हैं, उनको लगता है कि यार हम बार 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 आ, कोशिश तो कर रहे हैं बट हो नहीं पा रहा है। तो कब तक आप गलती से डरोगे, है ना? गलती से डरोगे तो आप कर नहीं पाओगे। आपको पता है जितने भी बहुत सारे लोगों ने आविष्कार किया है, बहुत सारे गलती की हैं। गलती करके ही इंसान सीखता है। हम इंसान हैं, देवता तो है नहीं कि हमसे गलती ना हो। तो गलती से डरे ना, प्रैक्टिस करें, बार बार करें, क्योंकि एग्ज़ाम में गलती नहीं करनी है। एग्ज़ाम में कभी गलती नहीं करनी है। अभी गलती कर दो चलेगा, बट एग्ज़ाम में गलती नहीं करनी है। Demotivated मत होइए, इसके रूट कारण को ढूंढिए, उसको निकाल के फेंकिए। बहुत बार ऐसा होता है कि आप सब यंग हैं और इस यंग स्टेज में रिलेशनशिप बहुत ही ख़तरनाक तरीके से डीमोटिवेशन का एक कारण बनता है। आप किसी को चाहते हो या किसी से दिल लगा बैठते हो, क्योंकि अभी आपको पता नहीं है कि ज़िंदगी क्या है, अभी आपको इतने मैच्योर नहीं हो, अभी आप लाइफ को आप आपने फेस नहीं किया है। और कहीं ना कहीं ये भी डीमोटिवेट का ज़रिया बन जाता है, क्योंकि जिसको आप चाह रहे हो, जिसको पसंद कर रहे हो, वो आपको नहीं चाह रहा है, या जो भी इश्यूज़ हैं, बहुत सारे इश्यूज़ होते हैं। तो मेरे ख्याल से अभी इस सब चीज़ों से बचा जाए और अपने करियर पे फोकस किया जाए, क्योंकि ये सारी चीज़ें जो हैं बाद में अचीव की जा सकती है और बेहतर अचीव की जा सकती है। ट्रस्ट मी, आपको लगता होगा कि नहीं ये इंसान मेरे लिए सबसे बेहतर है, बाद में ये इंसान मिलेगा नहीं, बट आप रॉन्ग है, ऐसा नहीं है। इस दिन धरती के ऊपर एक से एक पड़े हुए हैं, एक से एक टैलेंटेड, एक से एक सुंदर, एक से एक हर चीज़। तो बस सही समय का इंतज़ार करें, अपने करियर पे फोकस करें। आपका करियर सबसे इम्पॉर्टेंट है। अगर आप अच्छा इंसान बन जाते हैं तो आपको अच्छा इंसान मिलना निश्चित है। आपने सुना होगा अच्छे के साथ अच्छा ही होता है, तो क्यों आप टेंशन ले रहे हो? आपको अनअकैडमी की तरफ से एक गिफ्ट मिल रहा है। जितने भी आपके सिबलिंग हैं, जितने भी छोटे बहन भाई हैं, क्लास नाइन्थ और टेंथ के लिए बहुत ही बेहतर अपॉर्चुनिटी आई हुई है अनअकैडमी के ऊपर। आप एक महीने का प्लस का सब्सक्रिप्शन उन्हें दिला सकते हो और इस सिर्फ और सिर्फ नाइन्टी नाइन रुपीज़ में, जो आप मोमोज़ खा लेते हो, समोसे खा लेते हो, नाइन्टी नाइन रुपीज़ में दे के उनको न्यू ईयर का एक गिफ्ट उन्हें प्रदान कर सकते हो, ताकि उनको उनको, उनको भी मज़ा आए, वो भी पढ़ सकें। एक मेरा रेफरल कोड होता है Dr S K Singh, जो सर्वदा हर जगह एप्लीकेबल होता है। तो कैपिटल लेटर में Dr S K Singh लगाइए और इस मुहिम का हिस्सा बनाइए अपने बहन भाइयों। तो बहन भाइयों को इस मुहिम का हिस्सा बनाइए, क्योंकि काफ़ी इफ़ेक्टिव है। तो हर word capital letter doctor S K Singh ऐसे लगा दीजिएगा, आपको पच्चीस सौ के बजाय नाइन्टी नाइन रुपीज़ में सब्सक्रिप्शन मिल जाएगा महाराष्ट्र स्टेट बोर्ड से, राइट। ये बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी है, आप अपने छोटे बहन भाइयों को तोहफा दे सकते हैं। बहुत बहुत धन्यवाद, thank you so much all of you. अगर आपने इस चैनल को सब्सक्राइब अभी तक नहीं किया है तो बेटा देर किस बात की, दबाओ लाल बटन और सब्सक्राइब पे बटन दबा दो, ताकि आप सब बेहतर तरीके से जान पाएँ, सीख पाएँ और अपने ज़िंदगी को संवार पाएँ। Thank you so much, thank you.